Hello everyone, Radhe Radhe, good morning, जय माता दी। कैसे हो? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे। ST Mishra pukhrayan blogs में आपका ढेर सारा तहे दिल से वेलकम है फ्रेंड्स। और मॉर्निंग का टाइम है, मॉर्निंग के बज चुके हैं यहाँ पे, मॉर्निंग का टाइम नहीं है यार, सॉरी, दोपहर का टाइम है, <laughs> ठीक है, दोपहर के वही साढ़े बारह पौने एक का टाइम था फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैं प्लेट में लगा रही हूँ पेठा, ठीक है। तो हमारे घर पे आए हैं हमारे कुछ खास मेहमान, खास मेहमान मतलब कि हमारी मौसी सास, ठीक है, मेरी सासू माँ की बहनें आई हैं, दोनों बहनें आई हैं, उनके बच्चे आए हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं प्लेट में लगा रही हूँ पेठा। तो बस वही है, जब सब लोग आते हैं तो बातें करती, मतलब काम के साथ साथ हमें मतलब बात भी करना ज़रूरी है, क्योंकि फ्रेंड्स ज़्यादा टाइम नहीं रुकना है, सभी लोग चले जाएंगे, है ना। तो मैंने सोचा काम भी करती जाऊँगी, यहाँ से अपनी बातें भी करती जाऊँगी, तो अच्छा लगता है सभी लोगों को। इसके बाद ना फ्रेंड्स हमने जो मतलब आ, पहले हमने पानी दिया था, तो पानी में पानी था, पेठा था, ठीक है, तो पेठा था, पानी था। इसके बाद फ्रेंड्स हमने बनाई है चाय। तो है ना, काफ़ी लोग आए हैं फ्रेंड्स, मतलब मौसा लोग हैं, मौसा हैं, उनके बच्चे हैं, ड्राइवर हैं जो गाड़ी लेके आए हैं, दोनों मौसियाँ हैं और उनकी बेटियाँ हैं, तो काफ़ी लोग थे। तो आज काम मतलब जल्दी जल्दी फटाफट से मैं कर रही हूँ, वैसे कुछ दिखाया नहीं है काम करते हुए, सिर्फ लगाते हुए मैं प्लेट दिखा रही हूँ आपको। तो फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़े से हमने ये जो मतलब मार्केट वाले ये पापड़ वगैरह थे, तो मैंने इसको ही फ्राई कर लिए थे। तो यहाँ पे नमकीन बिस्किट भी मैंने एक प्लेट में लगा दिए हैं। और चाय बन रही है, चाय हमारी लगभग बनी। जब हमें पता था कि हम मतलब बार बार फ़ोन करते जा रहे थे, अब कहाँ पे आ गए, अब अब आप कहाँ पे आ गए, तो जैसे ही हमें मौसी ने बताया कि हम अब यहाँ पे आ गए, तो वैसे ही हमने चाय रख दी थी, क्योंकि फ्रेंड्स मतलब सुबह के चले हैं साढ़े आठ बजे के, तो अब जाके पहुँचे हैं, दोपहर हो गई है उनको। तो फटाफट से, क्योंकि भूख भी लगी हो गई, तो मैंने सोचा चलो फटाफट से खाना भी बना लेते हैं। तो हमने खाना भी मतलब सब्ज़ी वगैरह बना के रख ली थी, आटा मैंने सान के रख लिया था। मैंने सोचा क्योंकि पूड़ियाँ जब बनाओ तो पूड़ियाँ बिल्कुल गरम गरम ही अच्छी लगती हैं खाने में, है ना, तो ठंडी पूड़ी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। तो मैंने सोचा जब आएंगे सभी लोग तब बस पूड़ियाँ बनाने को रह जाएंगी। वैसे सारा काम हमने कर लिया था जो हमें करना था। तो फटाफट से जो मतलब नीचे की मैंने एक प्लेट लगा दी है, जो जेंट्स लोग नीचे बैठे हैं तो उनको हमने पहुंचा दी है चाय, नमकीन, चिप्स, पापड़ वगैरह। और यहाँ पे अब मैं लगा रही हूँ ये वाली ट्रे मौसी लोगों को, तो इनको भी दे देते हैं फटाफट। सो फ्रेंड्स अब आया है नंबर खाना खाने का, तो सबको मैं खाना मतलब प्लेटें मतलब थालियाँ लगाने वाली हूँ। तो मैंने सोचा चलो आपके साथ थोड़ा सा शेयर कर देते हैं। तो आज के हमने खाने में बनाया था और रायता हमारा तो ज़रूरी मतलब बनेगा ही बनेगा, तो बूंदी का रायता है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने बनाई है मटर पनीर की सब्ज़ी, और यहाँ पे रायता मटर पनीर की सब्ज़ी। वैसे सूखी सब्ज़ी भी बना रहे थे, फिर ये मतलब टाइम भी काफ़ी हो रहा था, तो उस वजह से इन्होंने कहा अब रहने दो।
तो यहाँ पे बस इतना ही है, क्योंकि फ्रेंड्स अगर चावल वगैरह बनाते तो फिर मैंने कहा चलो बना लेते, लेकिन फिर मना कर दिया। मौसी भी कहने लगे अब हटाओ, इतना ही रहने दो। तो यहाँ पे हमने सलाद वगैरह कट करके रख लिया है, तो सबकी हम जो प्लेट हैं वो हम लगा देते हैं। और फ्रेंड्स हमारी जो मतलब मौसी की बहू हमारी देवरानी आई थी, उन्होंने पूड़ियाँ मतलब बेल दी थी, तो हमने सेक ली थी, तो काम हमारा बहुत जल्दी हो गया था आसानी से। दो लोगों में जल्दी हो भी जाता है ना, अकेली पूड़ियाँ बनाने में काफ़ी टाइम लगता है। या तो आप बना के रख लो, लेकिन गरम गरम पूड़ियों का मज़ा ही अलग होता है। इसके बाद ना फ्रेंड्स सब लोग खाना खा चुके थे, थोड़ा सा टहलने आए थे कि हमारा खाना मतलब <laughs> पच जाए, पचाने आए थे अपना अपना खाना यहाँ छत पे टहलने के लिए। तो टाइम भी हो गया था, तीन बज चुके थे। तो यहाँ पे ये हैं मौसी की बेटियाँ हैं, ये दो हैं जो, और ये हमारी मौसी की बहू हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये हैं, ये मौसी के लड़के हैं, तो सभी लोग मतलब बैठे हुए हैं। तो देखो आप लोग, तो मैंने जो रियल वॉइस थी उसको म्यूट कर दिया है। तो फ्रेंड्स क्योंकि फ़ोन भी ये लोग बजा रहे थे, यहाँ पे मैं भी कुछ अपनी गपशप बता रही हूँ, क्योंकि इनका भी कोई चैनल है, मतलब किस नाम से है मुझे तो याद भी नहीं, भूल गई हूँ। तो वही मुझे दिखा रहे थे, तो वो मैं मतलब देख रही थी, उनको बता रही थी ऐसे करना है। वैसे भी मुझे क्या नॉलेज है, अगर मुझे इतनी नॉलेज होती तो मेरे भी वीडियो पे व्यूज़ अच्छे आते। <laughs> मुझे खुद नहीं कुछ ज़्यादा जानकारी है, जितना है उतना ही मैं उनको बता रही हूँ। इसके बाद ना फ्रेंड्स यहाँ पे इवनिंग हो गई थी, शाम के चार बज चुके थे। तो मतलब आ, गर्मी फ्रेंड्स हमारे साइड तो होने लगी। मैं आपको रियल बताऊँ किस किस के यहाँ पे गर्मी होने लगी, हमें कमेंट सेक्शन में बताना। हमारे यहाँ पे तो गर्मी काफ़ी अच्छी खासी होने लगी है। तो यहाँ पे ये मतलब कोल्ड ड्रिंक लेके आए थे, तो मैंने सोचा चलो फटाफट से इसको भी सबको दे देते हैं, क्योंकि फिर इनका जाने का भी टाइम हो रहा है, है ना। तो फ्रेंड्स काफ़ी दूरी पे है, तो टाइम से पहुँच जाएँ, भले ही गाड़ी हो, लेकिन रात का सफ़र करना थोड़ा सा रिस्क का काम होता है। तो मैंने सोचा चलो फटाफट से दे देते हैं, और टाइम से जब निकलना है, रुकना है नहीं, तो जब निकलना है तो टाइम से अपना निकल जाएंगे। तो यहाँ पे मैं जो ग्लास वगैरह है मैं उसमें डालती जा रही थी। हैप्पी हमारी इतना हेल्प कराती हैं, आपको मैं क्या बताऊँ फ्रेंड्स, सच बता रही हूँ। जो हमारी बिटिया रानी है बहुत ही अपनी मम्मा की हेल्प कराती है। तो वो अगर आज स्कूल ना गई होती तो शायद मुझे बहुत थकान हो जाती, लेकिन आज हैप्पी स्कूल नहीं गई थी। तो स्कूल क्यों नहीं गई थी, हैप्पी ने सोचा कि सब लोग हमें मतलब ऐसा ना हो कि सब लोग कहीं चले जाएं, मतलब मैं स्कूल से आ ना पाऊँ, सभी लोग अपने घर निकल जाएं। तो बोली मम्मा आज मैं नहीं जाऊंगी, रोने लगी। तो मैंने कहा चलो हटाओ, काफ़ी मतलब कौन सा कोई रोज़ आता है, डेली कोई नहीं आता है। तो काफ़ी टाइम बाद हमारी मौसी लोग आई थी, तो हैप्पी का मन बिल्कुल नहीं हुआ जाने का। तो हैप्पी ने कहा हम नहीं जाएंगे, आज सबसे मिलेंगे। तो हमने कहा चलो भाई मिल लो। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हैप्पी ने सबको कोल्ड ड्रिंक दे दी है, तो इतनी बची है वो हम फ्रिज में लगा देंगे जाके। सो फ्रेंड्स कोल्ड ड्रिंक वगैरह पीने के बाद सभी लोग जाने लगे हैं अपने अपने घर। तो बहुत बुरा लग रहा था, सच बता रही हूँ, ऐसा लग रहा था मतलब थोड़ा सा और ठहर जाएं, लेकिन जब लोग आते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जाते वक्त नहीं अच्छा लगता है बिल्कुल भी। और वक्त का हम लोग को भी पता नहीं चला कितने जल्दी टाइम, आज का दिन कितने जल्दी निकल गया, रियल बता रही हूँ फ्रेंड, बिल्कुल पता नहीं चला, क्योंकि बातों में हंसते खेलते बताते <laughs> बस ऐसे ही टाइम हमारा निकल गया है। तो हमारी मौसी लोग हैं वो जा रही हैं, तो बाय बाय बोल दिया।
सो फाइनली फ्रेंड्स हो चुकी है शाम और हम लोग आ गए हैं छत पे। बहुत बोर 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 महसूस हो रहा है क्योंकि जब हम लोग को पता था कि मौसी लोग आ रही हैं तो बहुत खुशी हो रही थी, हाँ आ रही हैं, ये बना लो वो बना लो, ये कर लो वो कर लो, ऐसा कर लो वैसा कर लो। लेकिन सभी लोग चले गए फ्रेंड्स तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। हैप्पी तो बिल्कुल, क्योंकि हैप्पी को बड़ा मज़ा आया क्योंकि एक मौसी की मतलब दो बेटियाँ आई थी और एक मौसी की बेटे का छोटा सा बाबू आया था, तो हैप्पी एकदम से मस्त थी उनमें, खेल में बड़ी मस्त हो जाती एकदम से। और सभी लोग चले गए तो देखो मायूस होके बैठी हैं, है ना हैप्पी? अच्छा नहीं लग रहा?
नहीं।
अब चलेंगे हम लोग किसी दिन, ठीक है?
ठीक है।
बुला के गई हैं मौसी लोग, अब जाएंगे कभी, अभी तो नहीं जाएंगे फिलहाल, हाँ टाइम निकाल के कभी जाएंगे। और बड़े दिन होली के बाद तक चलेंगे, तब तक और से बड़े दिन होने लगेंगे, है ना।
होली के बाद तक।
सो फ्रेंड बस छत पे बैठे हैं और सच बता रही हूँ फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पे ना इतनी ज़्यादा गर्मी होने लगी है, मच्छर का कुछ पूछिए मत, मच्छर इतने आते हैं इतने आते हैं शाम टाइम, पता नहीं अचानक से मच्छर कहाँ से एकदम से फैल गए। जैसे ही ठंडी चली गई वैसे ही मच्छर, अब पता है गर्मी में बस ये बर्दाश्त नहीं होता है, मच्छर वगैरह कीड़े वीड़े बहुत आते हैं। ठंडियों में ठंडी तो लगती है लेकिन बस ये है कि मच्छरों का खतरा नहीं रहता है, सांपों का डर नहीं रहता है। अब तो कहीं यहाँ सांप वहाँ सांप, बड़ा डर लगता है। तो सांप भी भैया हमारे साइड आपको पता ही है, इधर साइड प्लाट वगैरह हैं तो मतलब घास फूस घास वगैरह रहती है, इस वजह से बहुत ज़्यादा सांप बिच्छू का डर, बिच्छू तो नहीं आती लेकिन हाँ सांप वगैरह तो हमारे घर के अंदर भी घुस आते हैं कभी कभी। हमारी तो इतनी हिम्मत भी नहीं होती कि हम इसको निकाल के बाहर कर दें, हिम्मत नहीं है फ्रेंड, बहुत डर लगता है सच बताऊँ तो। लेकिन मुझे ठंडियों का मौसम अच्छा लगा था, कीड़े वीड़े नहीं आते थे। तो गर्मियों का तो यही हाल हो गया है फ्रेंड्स, अब तो बड़ा डर डर वाला मौसम आ रहा है, है ना। और गर्मी में तो काम, अब इस जो ये मौसम है, ये मौसम बहुत अच्छा है ना, तो गर्मी है ज़्यादा ना तो सर्दी है ज़्यादा, बढ़िया मौसम हो रहा है, बढ़िया तरीके से काम होते हैं बहुत अच्छे तरीके से।
बरसात में तो बहुत।
सो फ्रेंड्स वीडियो का भी हम यहीं पे एंड करेंगे। और आज हैप्पी रानी हमारी स्कूल भी नहीं गई थी, आने की खुशी में बोली मम्मा सब लोग चले जाएंगे, हमें कोई नहीं मिलेगा, सब लोग हमसे मिल नहीं पाएंगे। और उनको मतलब निकले हुए साढ़े आठ के मॉर्निंग में निकली थी और टाइम उनको आते आते वैसे एक घंटा डेढ़ घंटे की रास्ता है, लेकिन बहुत टाइम हो गया था, डेढ़ बज गए थे, है ना अभी, वही एक डेढ़ का टाइम हो गया था आते आते। और उतने टाइम हैप्पी की छुट्टी भी हो जाती है ना, फालतू का स्कूल आज का अब्सेंटी इनकी हो गई आज, है ना। तो फ्रेंड्स चलो वीडियो का हम यहीं पे एंड कर देते हैं। और अब शाम हो गई है तो शाम को पापा के लिए कुछ खाना जाएगा, तो शाम का टाइम है, थोड़ा सा पता नहीं एकदम से अंधेरा आ जाता है कैमरे में, एकदम से उजाला आ जाता है, पता नहीं क्यों ऐसा हो रहा है। सो मिलते हैं फिर आप लोगों से हम
नेक्स्ट ब्लॉग में अच्छे ब्लॉग के साथ।
तो इनका फ्रेंड्स दांत याद आ गई एक बात की, इनका है एक दांत है वो चमकने लगा है, निकलने लगा है, एक नहीं निकल रहा है हाँ, लेकिन एक निकलने लगा है, थोड़ा सा बिल्कुल चमका है थोड़ा सा।
चलो फिर वीडियो का एंड कर देते हैं, चलते हैं नीचे खाना वाना बनाते हैं। और आज फ्रेंड साड़ी पहन के काम किया था पूरा, और पता है साड़ी पहन के काम होता नहीं है, जल्दी जल्दी फटाफट, जैसे कि सूट पहन के जल्दी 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 कर लो, लेकिन साड़ी में नहीं बनता हमसे। लेकिन मौसा वगैरह फ्रेंड्स आए थे, इस वजह से इस वजह से मैंने कहा चलो कौन सा कोई डेली आता है, कभी कभी संस्कारी बहू।
बन जाना चाहिए। तो आज मैं भी संस्कारी बहू बन के बैठी थी। तो फ्रेंड्स चलो वीडियो का एंड कर देते हैं। अगर वीडियो इतना सा भी अच्छा लगा हो, ठीक है, तो प्लीज़ एक लाइक किया करो। लाइक क्यों नहीं करते हो तुम लोग, सिर्फ देख के निकल जाते हो, ऐसा मत किया करो यार, मेहनत को थोड़ा वो देखो, ठीक है। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो हमारी वीडियो को लाइक कर दो। चैनल पर नए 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 आ रहे हो तो ज्वाइन कर लियो। मिल रहे फिर नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। ऐसी भाषा किन्हें किन्हें पसंद है हमें कमेंट सेक्शन में बता दो। सही बता रहे, गुस्सा आता है, लाइक नहीं मिला था मैं। तो मिलते हैं फिर, तब तक के लिए tata bye bye, thanks for watching. मजाक था, गुस्सा मत होना, ठीक है, सीरियसली मत लेना, ठीक है। थोड़ा सा हंसी मजाक भी जरूरी है। देखो वीडियो बार बार बंद कर रही है लड़की। तो bye bye।
And thanks for watching.